नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Abhay News का 3 दिसंबर शनिवार दोपहर का बुलेटिन। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा पिवाल। आइए देखते हैं शहर की अब तक की ताजा खबरें।
इस बुलेटिन के प्रायोजक है आर के डेवलपर्स। शानदार घर खरीदें अब अपने बजट में।
एक दिन पहले तक आंदोलन की धमकी देने वाले विनोद मिल की चाल के रहवासियों ने शनिवार को प्रशासनिक अमले के पहुंचने से पहले ही अपना सामान समेट लिया। चाल के अधिकतर रहवासियों को निजी बिल्डरों की कॉलोनियों में बने ईडब्ल्यूएस भवन में जगह दी गई है। दोपहर तक मकानों को खाली करने का काम आराम से चलता रहा। हालांकि एहतियात के तौर पर प्रशासनिक अमला मौके पर मौजूद रहा।
विनोद मिल की बानवे बीघा जमीन की नीलामी हाईकोर्ट के आदेश पर की जा चुकी है। बिल्डरों को यह जमीन मुहैया कराने के लिए छह बीघा में बसी विनोद मिल की चाल को खाली कराया जा रहा है। चाल में चार पीढ़ियों से 150 से ज्यादा परिवार रहते हैं। इनके सामने बेघर होने का डर बना हुआ था। इसके चलते वह लगातार आंदोलन कर रहे थे। विधायक, सांसद और आरएसएस कार्यालय का घेराव भी कर रहे थे। चाल खाली कराने की मुनादी होने के बाद भी वो मकान नहीं खाली करने का दावा कर रहे थे, लेकिन शनिवार को उन्होंने खुद ही सामान हटाना शुरू कर दिया। कोई ठेले में अपना सामान भरकर ले गया तो किसी ने लोडिंग वाहनों की मदद ली। मकान खाली करते समय रहवासियों के चेहरे पर गहरी निराशा थी और कईयों की आंखें छलछला रही थी। अपने ही हाथ से वे अपना ही आशियाना उजाड़ रहे थे। कोई अपने ही हाथों से बनाई दीवार को सब्बल चलाकर तोड़ रहा था तो कोई घर के भीतर लगे हुए चित्रों को संभाल रहा था। मौके पर प्रशासन ने जेसीबी भी तैयार कर रखी थी, लेकिन इसकी जरूरत नहीं पड़ी। इस संबंध में एडीएम संतोष टैगोर ने बताया।
विनोद मिल की जो कार्रवाई की जा रही है उसमें जितने रहवासी थे उनके बीच में एक सामंजस्यता और एक संवाद स्थापित किया गया। उसके अंतर्गत रहवासी अपना सामान स्वयं शिफ्ट कर रहे हैं और जिनके पास किसी कारणवश रहने की और अन्य व्यवस्थाएं नहीं हैं तो ई डब्ल्यू एस और एल I जी के जो आवास कॉलोनाइजर्स के पास जो बने हुए रखे थे उनको हम लोगों ने इनको दिखवाया था। तो दो, दो या तीन लोकेशन उनको पसंद आई है, तो वहाँ पर बाकी की जो व्यवस्थाएं हैं वो व्यवस्थाएं हम लोग वहाँ जुटाकर वहाँ पर शिफ्ट करने की हम लोग तैयारी कर रहे हैं।
फिलहाल विनोद मिल की चाल को खाली करने का काम जारी था और उम्मीद की जा रही है कि शाम तक पूरे मकान खाली हो जाएंगे। हालांकि अपने आशियाने इस तरह छोड़ने से रहवासी सदमे में हैं।
फुफेरी बहन के घर पर बर्थडे पार्टी में शामिल होने गए युवक को डीजे बजाने की बात पर हुए विवाद के बाद चार युवकों ने कूट कूट कर घायल कर दिया। घायल युवक को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
हीरा मिल की चाल में ही रहने वाला तीस साल का संतोष और उसका छोटा भाई शेखर चाल में ही मंदिर के पास रहने वाली फुफेरी बहन के घर बर्थडे पार्टी में शामिल होने गया था। इस दौरान उसका चाल में ही निवास करने वाले अक्कू पिता गौतम से डीजे बजाने की बात पर विवाद हो गया और यह इतना ज्यादा बढ़ा कि दोनों के बीच कहासुनी हो गई। लोगों ने तब बीच बचाव करके दोनों को अलग किया। खाना खाने के बाद संतोष और शेखर अपने घर लौट रहे थे। इसी दौरान अक्कू ने अपने चार साथियों के साथ दोनों को घेर लिया और पिटाई शुरू कर दी। वह संतोष और शेखर को तब तक पीटते रहे जब तक कि दोनों बेदम नहीं हो गए। बाद में अन्य लोग मौके पर पहुंचे और दोनों पक्षों को अलग अलग किया। घायल संतोष और शेखर को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना के संबंध में संतोष ने बताया,
हम हमारी बुआ के छोरे के वहाँ खाना खाने गए थे जन्मदिन में तो थोड़ी सी तू तू मैं मैं हुई थी वो छोरे से। मेरा भाई मेरे को छोड़ने जा रहा था घर पे, वो डीजे बज रहा था उस चक्कर में। तो मेरा भाई मेरे को घर छोड़ने जा रहा था, बोले जा तू घर। तो पीछे से आके पाइप की मार दी उनने मेरे को। वो गौतम का छोटा वाला छोरा, उसके पिताजी का नाम जानता हूँ वो
कहाँ पे हुआ था?
हीरा मिल के चाल में मंदिर तरफ।
फिलहाल पुलिस ने अक्कू पिता गौतम और उसके साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। फिलहाल किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है।
क्रांतिकारी विचारों और राजनेताओं को खरी खरी सुनाने के लिए पहचाने जाने वाले पुरी के शंकराचार्य निश्चलानंद जी उज्जैन में हैं। उनकी धर्मसभा हरसिद्धि धर्मशाला में जारी है। सैकड़ों भक्त रोजाना उनके प्रवचन सुनने पहुंच रहे हैं।
तीन दिनी उज्जैन प्रवास पर शंकराचार्य जी उज्जैन पहुंचे। रेलवे स्टेशन पर उनकी भक्तों ने अगवानी की। हरसिद्धि मंदिर धर्मशाला में भक्तों ने उनका पादुका पूजन किया और आशीर्वाद लिया। शनिवार को उन्होंने संगोष्ठी में विचार व्यक्त किए और सैकड़ों भक्तों ने उन्हें सुना। इस दौरान दीक्षा कार्यक्रम भी हुआ और लोगों ने उनसे दीक्षा ग्रहण की। शाम चार बजे से सात बजे तक वह महाकाल मंडपम गार्डन में धर्मसभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान वैदिक बटुक सम्मेलन और वेद वार्ता का आयोजन भी होगा।
योग योग सूत्र पर भी उनका भाष्य परंपरा से प्राप्त है।
इंदौर नागदा बाईपास पर कुत्ता बावड़ी के पास एक बाइक सवार को तेज रफ्तार बोलेरो ने टक्कर मार दी। हादसे में घायल बाइक सवार ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। पुलिस ने मर्ग कायम किया है।
डेडिया में मेघदूत ढाबे के पास रहने वाला 27 साल का रवि पिता रामचंद्र सूर्यवंशी अपने मामा से मिलने के लिए शुक्रवार की शाम उनके गांव जा रहा था। पेशे से ट्रैक्टर ड्राइवर रवि की बाइक को कुत्ता बावड़ी के पास एक तेज रफ्तार बोलेरो ने टक्कर मार दी। हादसा इतना भीषण था कि रवि हाईवे पर काफी दूर फेंका गया। उसे अस्पताल ले जाया गया। जिला अस्पताल में भर्ती रवि का उपचार पूरी रात चलता रहा, लेकिन सिर में गंभीर चोट होने से शनिवार की सुबह उसकी मौत हो गई। भाई दुर्गेश सूर्यवंशी ने बताया,
घटना ये हुई थी सर के वहाँ पे गए थे, वो गांव जा रहे थे मामा के यहाँ, तो उनको बुलेरो वाला ठोक गया। सीधी उल्टी साइड पे नहीं, सीधी साइड पे थे।
कहाँ पर घटना हुई थी?
ये अपने कुत्ता बावड़ी हाईवे पे।
महाकाल पुलिस ने मर्ग कायम किया है। पीएम के बाद शव को परिजनों को सौंप दिया गया है। बोलेरो चालक का पता लगाया जा रहा है।
अपनी मांगों को लेकर हड़ताल कर रहे कनिष्ठ यानी जूनियर इंजीनियर्स पर बिजली कंपनी ने भरोसा जताया है। अब इन्हें सहायक यंत्री की ज़िम्मेदारी दी गई है। ये लोग लंबे समय से प्रभार दिए जाने की मांग कर रहे थे।
विद्युत मंडल पत्रोपाधि अभियंता संघ के बैनर तले जूनियर इंजीनियर लंबे समय से चरणबद्ध तरीके से प्रदर्शन कर रहे थे। सात सूत्री मांगों में कनिष्ठ यंत्रियों को सहायक यंत्रियों का प्रभार देने की मांग की गई थी। इस मांग को मानते हुए बयासी कनिष्ठ यंत्रियों को सहायक यंत्री का प्रभार सौंपा गया है। इस नई व्यवस्था से बिजली कंपनी के कामों में तेजी आएगी और बेहतर तरीके से काम हो सकेगा।
श्री जी हॉस्पिटल उज्जैन शहर के लिए चिकित्सा जगत में नई सौगात। सर्व सुविधायुक्त अस्पताल जहां आधुनिक मशीनों और अनुभवी डॉक्टर्स द्वारा किया जाता है उपचार। घर जैसे वातावरण में सभी बीमारियों का इलाज नॉमिनल शुल्क में। स्वास्थ्य समस्याओं के बेहतर उपचार के लिए एक ही नाम Shri ji hospital. Director Sachin Thakur, director Virendra Singh Rajput, director Sandeep Anjana के नेतृत्व में हॉस्पिटल का संचालन होता है। हमारा पता एक देसाई नगर विक्रम मार्ग फ्रीगंज उज्जैन। संपर्क zero seven three four four nine five zero eight two six या nine eight two seven two seven three two three two.
एक बार फिर रात का तापमान बढ़ने लगा है। बीती रात तापमान में एक दशमलव तीन डिग्री की बढ़ोतरी दर्ज की गई। हालाँकि दिन में ठंड का दौर जारी रहा।
नवंबर के बाद दिसंबर में भी ठंड का असर बना हुआ है। इसके चलते दिन और रात दोनों ही ठंडे हो रहे हैं। हालाँकि शुक्रवार शनिवार की रात तापमान बढ़ गया और यह 11.2 डिग्री से बढ़कर 12.5 डिग्री हो गया। हालाँकि दिन का तापमान अब 28 डिग्री पर पहुँच गया है और इसके चलते दिन भी ठंडे हो रहे हैं।
सर्द रात नदी का तट और कवियों का जमघट, कुछ ऐसा ही नज़ारा होगा आज रात कार्तिक मेला मंच पर। देश भर के कवि शनिवार रात अपने नगमे सुनाएँगे।
सम्मेलन के सूत्रधार शहर के जाने माने कवि नरेंद्र सिंह अकेला होंगे। उनकी सदारत में इंदौर के कवि सत्यनारायण सत्तन, उदयपुर के अजात शत्रु, लखनऊ के योगेश चौहान, लखीमपुर के फारूक सहर, नागपुर के दिनेश देहाती, दिल्ली की नमिता नमन, कानपुर की प्रियंका शुक्ला, अमरावती के हेमंत ईमानदार, देवास के देवकृष्ण व्यास, उज्जैन के दिनेश दिग्गज और राहुल शर्मा प्रस्तुति देंगे। कवि सम्मेलन रात नौ बजे से शुरू होगा और इसके देर रात तक चलने की उम्मीद है।
तो ये था Abhay News का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक हो तो हम तक कमेंट सेक्शन या इनबॉक्स के ज़रिए ज़रूर पहुंचाएँ। शाम को फिर मुलाकात होगी नए बुलेटिन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।